कुछ दिन पहले जब ये खबर चली कि Nitish Kumar आनंद मोहन के घर जाएंगे, तब लालू यादव को लगा कि अब राजपूतों को Nitish Kumar अपने पाले में कर लेंगे, तो उन्हें लगा कि अब भूमिहारों को अपने पाले में करना पड़ेगा। तब उन्होंने कांग्रेस को ये कहा कि तुम श्री बाबू की जयंती करो और हमको मंच पर बुलाओ। और ला-, लालू यादव जो है वो कांग्रेस कार्यालय के मंच पर जाते हैं और श्री बाबू का गुणगान करते हैं और ये भूमिहारों को याद दिलाते हैं कि आप अपने पूर्वज को भूल चुके हैं, आप अपने पूर्वज को भूलिए मत। और एक तरीके से लालू यादव ने भूमिहारों को साध लिया। Nitish Kumar जब तक राजपूतों को साधेंगे उसके पहले लालू यादव ने भूमिहारों को साध लिया। और अब बारी है Nitish Kumar की। Nitish Kumar आज आनंद मोहन के घर जाकर राजपूतों को साधेंगे और इस खबर को हम विस्तार से आपको समझाएंगे कि किस तरीके से राजपूत और भूमिहारों को साधने की कवायद शुरू हो चुकी है। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और कुछ दिन पहले ये खबर चलने लगी कि Nitish Kumar आनंद मोहन के घर जाएंगे और जब लालू यादव को लगा कि जब Nitish Kumar आनंद मोहन के घर चले जाएंगे तो राजपूत तो एक ही झटके में Nitish Kumar के साथ हो जाएगा, क्योंकि आनंद मोहन के साथ आज राजपूत वोट है और राजपूत के साथ जब राजपूत नेता के घर जब Nitish Kumar चले जाएंगे तो राजपूत किसके यहां जाएगा? राजपूत तो Nitish Kumar का गुण गाएगा, मेरा गुणगान कौन करेगा? तो स्वर्ण में अगर मेरा गुणगान करवाना है तो भूमिहारों से करवाते हैं। और लालू यादव मौके की तलाश में थे, तब तक लालू यादव को यह एहसास हुआ कि श्री बाबू की एक सौ छत्तीसवीं जयंती आ रही है और यही मौका है, इसी मौके पर भूमिहारों को साध लिया जाए। और उन्होंने कांग्रेस को इशारा किया कि आप श्री बाबू के नाम पर एक बड़े जयंती का आयोजन कीजिए और हम उसमें आएंगे। मंच पर लालू यादव बैठकर अपनी कहानी बता रहे थे। वो बता रहे थे कि किस तरीके से वो और राबड़ी देवी विधानसभा के अंदर श्री बाबू की जो प्रतिमा लगी है उस प्रतिमा के पास जाते थे जयंती कार्यक्रम के दिन, बजाने वाला सब आता था, सब ढोलक वोलक बजाता था, लेकिन कोई भूमिहार नहीं आता था, भूमिहार समाज के कोई भी लोग नहीं आते थे। और तब लालू यादव ने कहा कि हम भूमिहारों को कहेंगे कि अपने पूर्वज को आप पहचानिए और अपने पूर्वज के साथ चलिए। एक तरीके से लालू यादव ने यह इशारा किया कि भूमिहार जो है वो कांग्रेस के साथ चले, क्योंकि श्री बाबू कांग्रेस के नेता थे और वो भूमिहार थे, यानी भारतीय जनता पार्टी के साथ मत चलिए। और अब बारी है राजपूतों को साधने की। राजपूतों को कौन साधेगा? तो राजपूतों को साधेंगे Nitish Kumar. Nitish Kumar आज जाएंगे आनंद मोहन के घर, उनके दादा और उनके चाचा के प्रतिमा के अनावरण जो है वो Nitish Kumar करेंगे। और एक बात यह भी है कि लालू यादव ये देख रहे थे कि राजपूतों को नीतीश कुमार ने साधा, भूमिहारों को अब हम साध लेते हैं और अब बारी आएगी ब्राह्मणों को साधने की तो कांग्रेस साध लेगा। यानी एक तरीके से इंडिया गठबंधन ये प्रयास कर रहा है कि राजपूत, भूमिहार और ब्राह्मणों को किसी तरीके से साध लिया जाए। इनकी संख्या जो है वो अच्छी खासी है और अगर इनको साध लिया जाएगा तो 10 परसेंट का जो है वो मामला तय हो जाएगा। कायस्थों की संख्या उतनी है नहीं, तो इन तीनों जातियों पर नजर है, राजपूत पर, भूमिहार पर और ब्राह्मण पर। और सबसे बड़ी बात है कि आज जब नीतीश कुमार जाएंगे, जिस तरीके से लालू यादव ये कहानी सुना रहे थे कि उन्होंने भूमिहारों के लिए क्या किया, आज नीतीश कुमार आनंद मोहन के गांव जाकर मंच पर चढ़कर ये कहानी सुनाएंगे कि उन्होंने राजपूतों के लिए क्या किया। वो कहानी सुनाएंगे कि किस तरीके से पटना में प्रतिमा लगाई गई, किस तरीके से जो है राजपूतों के हित में उन्होंने काम किया, कितने राजपूत नेताओं को उन्होंने बनाया। आज सब कुछ नीतीश कुमार सुनाएंगे। जैसे लालू यादव सुना रहे थे कि एक भूमिहार नेता के लिए उन्होंने जेल से फोन किया, आज नीतीश कुमार सुनाएंगे कि एक राजपूत नेता के लिए उन्होंने किसी से बगावत कर दिया। आज नीतीश कुमार मंच से ये सुनाएंगे कि किस तरीके से राजपूतों के लिए उन्होंने काम किया, लेकिन राजपूत आज उनके साथ नहीं है। वो सुनाएंगे कि राजपूत के कई नेता को उन्होंने अपने दल में शामिल कराया, मंत्री बनाया और कई नेताओं के लिए उन्होंने लड़ाई तक लड़ी। लेकिन अब अब पूरा विस्तार से सब कुछ समझाया जाएगा। लालू यादव भूमिहारों का गुणगान करेंगे, नीतीश कुमार राजपूतों का गुणगान करेंगे, कांग्रेस बचेगी तो ब्राह्मणों का गुणगान करेगी और अब सवर्णों का इसी तरीके से गुणगान करके अपने पाले में किया जाएगा, ताकि भारतीय जनता पार्टी जो लगातार ये कहती है कि राजपूत, भूमिहार और ब्राह्मण कायस्थ तो कहीं जा ही नहीं सकता, आप आंख बंद करिए और कह दीजिए कि राजपूत को, भूमिहार को, ब्राह्मण को कि इसको वोट करना है तो राजपूत, भूमिहार, ब्राह्मण आंख बंद करके भारतीय जनता पार्टी का बटन दबा देगा। लेकिन अब लालू यादव और नीतीश कुमार मिलकर ये प्लान बना रहे हैं कि तुम भूमिहारों को साधो, हम राजपूत को साधते हैं, तो हम राजपूत को साधते हैं तो तुम भूमिहारों को साधो, और बचे ये ब्राह्मण तो ब्राह्मण को कांग्रेस साध लेगा और उसके बाद हो जाएगा अपना राज। और अब देखिए क्या होता है। इशारे इशारे में लालू यादव ने कल ये बता दिया है कि एक बड़े नेता ये बता रहे थे कि ये लोग सिर्फ पटना में जीतने वाले हैं, बाद बाकी कहीं नहीं जीतने वाले हैं। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें जनता जंक्शन।